अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं जो इलेक्ट्रॉनिक ई बुक से रिलेटेड है और हमें कुछ Research Insight देखनी है आ, जो कि कॉन्फ्लिक्टिंग है ई बुक के इस्तेमाल में और कहाँ कॉन्फ्लिक्टिंग है जहाँ बच्चों की डेवलपमेंट और हेल्थ के फैक्टर्स आते हैं। क्या ई बुक इस्तेमाल करने से क्या हेल्थ और उनकी डेवलपमेंट को कुछ इफ़ेक्ट हो सकता है? हमें रिसर्च स्टडीज़ बताती हैं, कुछ पुरानी और अब की नई, ये बिल्कुल हो सकता है। मिसाल के तौर पे ये बहुत पुरानी स्टडी है और हम सब जानते हैं कि इट इज़ सो कॉमन कि प्री स्कूल की एज में अगर बच्चों को बहुत ज़्यादा स्क्रीन टाइम दिया जाए, बिलखसूस टेलीविज़न दिखाया जाए आ, तो उसके अंदर डिफरेंट और बहुत ही डेट्रीमेंटल कॉन्सिक्वेंसेस बच्चों को फेस करने पड़ते हैं डेवलपमेंटली। मिसाल के तौर पे उनकी हेल्थ पे भी इफ़ेक्ट होता है, उनकी एबिलिटी टू प्ले आउटसाइड पे भी इफ़ेक्ट होता है, बच्चों की सोशलाइजेशन कम हो जाती है, बच्चे बैठे रहते हैं टीवी के सामने और वो बाहर जाके खेलने में ज़्यादा जो है इंटरेस्टेड नहीं रहते। ये इंपॉर्टेंट फैक्टर्स थे। जो हमें रीसेंट स्टडीज़ बताती हैं वो ये बताती हैं कि definitely there is a linkage between screen time और डेफिनेटली सम हेल्थ इश्यूज़। क्या है आ, ये इंक्रीज़ कर देता है, अगर आपका इंक्रीज़ स्क्रीन टाइम है तो बच्चों की ओबेसिटी, उनके मोटापे के चांसेस बढ़ जाते हैं या उनकी एडोपोसिटी के चांसेस बढ़ जाते हैं, उनका डिप्रेशन सिंड्रोम होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। जब वो सोशलाइज नहीं होंगे, वो बाहर नहीं खेलेंगे, वो दोस्तों में घुलेंगे मिलेंगे नहीं, स्क्रीन नहीं छोड़ेंगे, तो डिप्रेशन के सिम्टम्स भी आने शुरू हो जाते हैं। मॉडरेट एविडेंसेस हमें मिलते हैं, आ, ये तो ऊपर वाले बहुत स्ट्रॉन्ग एविडेंसेस हैं। जो मॉडरेट रिसर्च एविडेंसेस मिलते हैं कि लिंक है आपके स्क्रीन टाइम का किसके साथ, इंक्रीज एनर्जी कंजप्शन का, आपकी लो क्वालिटी ऑफ डाइट का, कि जब बच्चे बहुत ज़्यादा स्क्रीन टाइम लेते हैं तो वो खाने पे तवज्जो नहीं देते, वो अच्छी तरीके से खाना नहीं खाते और उनकी लो क्वालिटी डाइट के ऊपर, जंक फूड के ऊपर या स्क्रीन को देखते हुए उनकी फोकस नहीं होता खाने पे, वो इस किस्म का खाना खाते हैं जो बग़ैर फोकस के खाया जा सके आसानी से। उसके अलावा डेफिनेटली ये तमाम चीज़ उनकी लो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग की तरफ उनको आहिस्ता आहिस्ता ले जाती हैं। कुछ रिसर्च फाइंडिंग हमें ये बताती हैं, आप अनसफिशिएंट डाटा है लेकिन ये बताती हैं कि ये चीज़ें पॉसिबल हैं और कुछ स्टडीज़ में आई भी हैं कि रिलेशनशिप है आपकी स्क्रीन टाइम का बच्चे की किस चीज़ों के साथ, उनकी बिहेवियरल इश्यूज़ के साथ, लाइक एंजाइटी है, हाइपर एक्टिविटी है, इनअटेंटिव होना है, फोकस का कम हो जाना है, हर एक मिनट दो मिनट बाद आपकी अटेंशन का गायब हो जाना है, लो सेल्फ इस्टीम है, अपनी उनकी सेल्फ इस्टीम, उनका कॉन्फिडेंस कम हो जाता है, उनकी पुअर मेंटल और फिजिकल हेल्थ हो जाती है, कॉग्निटिव एबिलिटीज़ इफ़ेक्ट होती हैं बहुत ज़्यादा स्क्रीन टाइम्स की वजह से, बेहतर होने की जगह आप बुरी होना शुरू हो जाती हैं फोकस और अटेंटिवनेस की वजह से।
मेटाबॉलिक सिंड्रोम भी हो सकता है, लो कार्डियोवास्कुलर रेस्पिरेटरी फिटनेस के इश्यूज़ भी आ सकते हैं। जब वो खेलेंगे नहीं, प्रॉपरली फिज़िकल एक्टिविटी नहीं करेंगे तो हेल्थ इश्यूज़ की तरफ चले जाते हैं। कॉग्निटिव डेवलपमेंट में डिले हो सकता है। कॉग्निटिव डेवलपमेंट क्या है? सब्जेक्ट वाइज सोचने की कैपेबिलिटीज़, मैथ के सवाल हल करने की कैपेबिलिटीज़ कॉग्निटिव कैपेबिलिटीज़ है। डांस की अलग है, लैंग्वेज की अलग है, आर्ट की अलग है, कंप्यूटर साइंस की अलग है। बच्चे अपनी एज के लेवल की कॉग्निटिव एबिलिटी लर्न नहीं कर पाते, उससे पीछे भी रह जाते हैं हाई स्क्रीन टाइम की वजह से। और उनका डेफिनेटली उनकी जो एजुकेशनल अटेनमेंट है वो भी कम हो जाएगी और उनकी जो स्लीपिंग क्वालिटी है, सोने की जो क्वालिटी है वो भी कम हो जाती है। और डेफिनेटली इन तमाम चीज़ों का एक दूसरे से अगर हम मिला लें तो हेल्थ पे तो असर होगा ही होगा, चाहे वो फिज़िकल हो या मेंटल हो। कंसर्न्स है हमारे पास और हमें रिसर्च बताती है कि अगर छोटे बच्चे बहुत ज़्यादा टाइम स्क्रीन के ऊपर स्पेंड करें, स्क्रीन के ऊपर रहें, तो उससे किस किस्म के रिस्क पैदा हो सकते हैं। एडिक्शन हो सकती है, स्क्रीन एडिक्शन, जिसके बारे में हम सबको पता है और हम फ़िक्रमंद भी हैं। ओबिसिटी है, बच्चों में मोटापा है, उनकी पुअर मोटर स्किल्स की डेवलपमेंट है, आई फटीग है उनके साथ। इसके अलावा बाकायदा एक बीमारी है जो कि इंटरनेशनल क्लासिफिकेशन ऑफ डिजीज़ के अंदर मौजूद है, जिसको हम कहते हैं पैथोलॉजिकल गेमिंग बिहेवियर। बच्चों में ये भी डेवलप हो जाती है अगर वो बहुत ज़्यादा डिजिटल गेमिंग करने लगें और उनके लिए स्क्रीन को छोड़ना मुश्किल हो जाए। आ, और डेफिनेटली ये इंपॉर्टेंट चीज़ किससे जुड़ी हुई है? ई बुक्स के साथ जुड़ी हुई है और इसको हम पैथोलॉजिकल गेमिंग बिहेवियर कहते हैं। इसका असर किस पे पड़ता है? उनकी कॉग्निटिव कंट्रोल सिस्टम पे पड़ता है आ, और यही कॉग्निटिव कंट्रोल सिस्टम है जो उन्हें आगे पढ़ने लिखने में, डिफरेंट सब्जेक्ट को समझने में और एकेडमिक्स में कामयाब होने में भी मदद देता है, तो वो उसको इफ़ेक्ट कर रहा होता है। अब ये जो पैथोलॉजिकल गेमिंग है, ये इसमें एक सिग्निफिकेंट किस्म की अटेंशन इसने कैच की हुई है जो हमारे मेडिकल प्रोफेशनल्स हैं, और उसको प्रॉपरली उन्होंने एज अ डिजीज़ क्लासीफाई किया है और इसके ऊपर स्टडीज़ मौजूद हैं। सो पेरेंट्स हैं या हम एजुकेटर्स हैं, हम सब के हाथ में गैजेट्स मौजूद हैं। डेफिनेटली हमारे बच्चों के हाथ में भी वो गैजेट्स आएंगे। जिस ज़माने में हम रह रहे हैं वहाँ ये इनअवॉइडेबल है कि आ, आप बच्चों को इलेक्ट्रॉनिक्स से या टेक्नोलॉजी से इंट्रोड्यूस ना करें। ज़रूरत क्या है? ज़रूरत ये है कि हमें ऐसी ट्रेनिंग की ज़रूरत है, Research Insight की ज़रूरत है, ऐसी इंटरवेंशन की ज़रूरत है, प्रैक्टिस की ज़रूरत है आज जो हमें बताया जाए कि क्या वो बेहतर तरीके हैं जो पेरेंट्स और टीचर अख्तियार करें, जिससे हम बच्चों को इन चीज़ों को इस्तेमाल करते हुए बेहतरीन किस्म के आउटकम दे सकें।